Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा जो आज का टॉपिक है हमारा, उसका नाम क्या है? उत्तान पदासन, ठीक है। तो आज इसके बारे में जानेंगे, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो उत्तान पदासन क्या होता है बेटा? इन संस्कृत उत्तान मीन्स क्या होता है? रेज्ड, यानी कि उठा हुआ, ठीक है। और पद मतलब क्या होता है बेटा? लेग। जैसे आप पद चाप सुनते होंगे, पद चिन्ह सुनते होंगे, ठीक है। तो ये सब क्या है? पद। तो इसका मतलब क्या है? Leg. In this asana legs are raised, hence the name of the asana is Uttan Padasana. तो इसमें बेटा क्या होता है? पैर उठे हुए होते हैं, तो इस वजह से इसका नाम क्या पड़ गया? उत्तान पदासन, ठीक है। तो this is a traditional posture. और ये क्या है बेटा? पारंपरिक पोस्चर है, एक ट्रेडिशनल पोस्चर है। It can be practice by raising one leg at a time और by the raising both leg simultaneously. तो आप बेटा इसको एक लेग एक बार में उठाकर या फिर दोनों को एक साथ उठाकर भी कर सकते हो, ठीक है। और वो कैसे करना है बेटा? तो एक पदासन जो होगा बेटा, एक पद उत्तान आसन, वो कैसे होगा? स्टार्टिंग में आपको क्या करना है? लाई ऑन द बैक. और इसका दूसरा नाम क्या है बेटा? स्पाइन। तो ये वर्ड या, याद रख सकते हो, लाई प्रोन यानी कि पेट के बल, और लाई ऑन बैक या फिर लाई स्पाइन, ठीक है। तो ये क्या है बेटा? कमर के बल लेटना। और क्या करना होगा आपको बेटा इसमें? विद लेग्स टुगेदर, आपके जो लेग्स हैं बेटा एक दूसरे से, जैसे यहाँ पे दिखाएंगे, टच करने चाहिए, ठीक है, एक दूसरे को। और जो आपके हैंड्स होंगे बेटा वो क्या करेंगे? ग्राउंड पर इस तरीके से लाई करेंगे दोनों साइड, और ये टुगेदर होंगे और ज़मीन पर रखना है पहले, ठीक है। फिर इसको क्या करता है करना है, सांस लेते हुए धीरे धीरे इसको ऊपर उठाना है। उठाना किस एंगल से बेटा? पहले तीस के एंगल से उठाओगे, थर्टी डिग्री के, फिर फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल पर, मतलब धीरे धीरे से उठाकर वहाँ पर रोकोगे। फिर इसको अगर कोई कर सकता है तो सिक्सटी तक भी रोक सकते हो, ठीक है। इससे क्या होगा बेटा, आपके जो ये उधर है यहाँ पर, इससे बहुत ज़्यादा जोर पड़ेगा तुम्हें, ठीक है। कपकपाहट भी महसूस हो सकती है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको करना है। और रिलीज़ करने के लिए जैसे जैसे आप गए थे वैसे वैसे आना है। जैसे कि आप सिक्सटी की डिग्री की पोजीशन में हो तो सिक्सटी से आपको पहले किस में आना पड़ेगा, फोर्टी फाइव में, फिर फोर्टी फाइव से थर्टी में, और फिर आपको क्या करना है, ग्राउंड पर उनको ले आना है लेग्स को, ठीक है। और उस फिर आपको उसमें कुछ देर के लिए ऐसे ही रहना है। और इस बार जब नीचे लाओगे तो क्या करोगे बेटा, सांस को बाहर छोड़ना है, ठीक है। और जब ऊपर उठाते हो तो क्या करते हो, सांस को अंदर लेते हो, ठीक है। तो ये तो था बेटा एक पदासन, ये द्विपदासन। द्विपदासन में बेटा बस सेम टू सेम ऐसे ही करना है और रिलीज भी इसी तरीके से करना है। बस इसमें क्या करना है, दोनों पैरों को एक साथ उठाना होगा, ठीक है। अब बेटा इसमें कि रिमेंबर क्या रखना, मतलब कि बात कौन कौन सी है जो आपको याद रखनी चाहिए इसको करते वक्त। It causes pressure and contraction at the lower abdomen. तो बेटा जैसा मैंने बताया कि ये क्या करता है, हमारा जो लोअर एब्डोमेन होता है वहाँ पर ये प्रेशर क्रिएट करता है, ठीक है। बहुत ज़्यादा हमें दर्द महसूस होगा जब हम इसको करेंगे, या फिर हमें जोर महसूस होएगा एक तरीके सा तरीके का, ठीक है।
तो हेंस प्रैक्टिस केयरफुली, तो बेटा इस बात का ध्यान रखना है कि ज़्यादा जोर ना पड़े, ठीक है, इससे कुछ मतलब कि हमारी जो नसें हैं उन पर काफ़ी इफेक्ट हो सकता है। Keep the trunk and the head straight on the floor. और बेटा आपको क्या करना है, जो आपका ट्रंक है और हेड है, सिर है, ठीक है, और जो सीना है उसको क्या करना है, स्ट्रेट रखना है, फ्लोर पर सीधे रखना है, ठीक है। Keep the arms and the legs and shoulder relax. और आपके जो बाजुएं हैं, लेग्स हैं, ये सब शोल्डर है, रिलैक्स होने चाहिए, रिलैक्स पोजीशन में। Do not bend leg at the knees. और बेटा घुटनों से, जैसे आप इस तरीके से पैर उठाए आपने, यहाँ पर आपका क्या है, घुटना है, तो यहाँ से वो इस तरीके से बेंड नहीं होना चाहिए, ठीक है, वो क्या होना चाहिए, इस तरीके से ही पोजीशन में आने चाहिए, इस तरीके से ग्राउंड से, ऐसे ना हो, ठीक है, इस तरीके से नहीं करना, okay. Do not shake the body and the avoid jerk. और बेटा अपनी बॉडी को हिलाना नहीं है, ठीक है। अगर आपको जैसे कप कहा कप कपाहट मूव मतलब कि महसूस होती है तो आपको क्या करना है, उस पोस्चर को रिलीज़ कर देना है, ठीक है, ज़्यादा देर तक उसको नहीं रखना है, नहीं तो हमारी नसों पर अफेक्ट पड़ेगा। अब बेनिफिट्स क्या है बेटा इसके, it is beneficial in constipation, indigestion, nervous weakness और डायबिटीज़। तो बेटा जिसको कॉन्स्टिपेशन होती है, कब्ज की शिकायत होती है, इंडाइजेशन यानी कि पचता नहीं है भोजन, या फिर नर्वस वीकनेस होती है यानी कि दिमाग में कुछ मतलब वीकनेस कमजोरी होती है, और जो डायबिटीज़ मधुमेह के शिकार होते हैं तो उनके लिए बेनिफिशियल है, ठीक है। It strengthens the abdominal muscles. और बेटा जो हमारे अब ये उधर पर इसका काफ़ी इफेक्ट होता है। अब मतलब क्या होता है, जैसे हम ऐसे हैं तो इसका जो पूरा इफेक्ट है बेटा ये यहाँ पर दिखेगा, ठीक है, हमारे उधर पर लोअर बैक मतलब स्टमक का जो लोअर पार्ट है उस पर हमें इसका इफेक्ट दिखता है, ठीक है। तो ये इसको मजबूत करने में हमारी हेल्प करता है। It balance the navel centre. और बेटा जैसा कि आपने सुना होगा, कुछ बच्चों ने शायद ना भी सुना हो लेकिन कुछ ने सुना होगा, जैसे धरन डिग, जैसे धरन डिग जाना बोल देते हैं, धरन अपनी स्थान से दूसरे स्थान पर चली जाती है, ठीक है, नाभि जो होती है, तो उसकी वजह से बेटा क्या होता है, कब्ज की शिकायत हो सकती है, खाना पचेगा नहीं, कुछ भी मतलब कि जो भी खाओगे तुम्हें अजीब महसूस होगा। तो उस तरी उस टाइम पर भी ये क्या करता है, इस तरीके का अगर आप कोई पोस्चर करते हो तो बेटा आपकी मदद करेगा उसको सही बैलेंस बनाने में, उसकी पोजीशन पर लाने में, ठीक है। तो ये तो थे बेटा बेनिफिट्स। अब बात करते हैं लिमिटेशन की, ठीक है। तो do not practise with both the legs if suffering from back complaints. अगर बेटा कमर की कोई शिकायत है, बैक पेन की कोई शिकायत है, तो आप दोनों लेग के साथ इसको मत करना, एक ही लेग के साथ आप इसको कर सकते हो, ठीक है। तो बेटा ये तो था हमारा उत्तान पदासन के बारे में, ए-, एक उत्तान पदासन, ठीक है, और द्विपदासन, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ अच्छे से समझ आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए, ठीक है। Thank you.